हट का एक अर्थ जैसा हमने पहले ही देखा इसका अर्थ है जिद शरीर को एक नया आकार देने के लिए एक तरह से सारे सिस्टम को बुनियादी तरीके से दोबारा बनाने के लिए एक तरह की जिद यानी हट की जरूरत है ये भगवान के लिए भी नहीं है क्योंकि कहते हैं कि भगवान ने संडे को छुट्टी ली थी पर आप मेंसे ज्यादतर लोग जहां से आए हैं वहाँ भगवान ने संडे को छुट्टी ली थी इसलिए वो हट योगी नहीं है वो हो ही नहीं सकते हट योगी में जिद होती है उसका कोई संडे मंडे नहीं होता वो हमेशा चालू रहता है क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप एक व्यस्ख हो चुके शरीर को फिर से नहीं बना सकते शरीर को फिर से बनाने का मतलब है पहली बार जब आपका शरीर बना तब ज्यादतर उस जानकारी से बना जो आपको माता-पिता से मिली वो memory जो उनके शरीर में बसी थी जो पहले दो थे वो साथ आते हैं और एक अधिक complex memory system बनता है और इसी तरह हर बच्चा पैदा होता है तो शरीर का आकार आपका पूरा system जिस तरह से है सब कुछ ज्यादा तर इसी memory से आकार लेता है अब अगर आप एक खास तरह से है इसे करने के तरीके है हम दरसल ऐसे long term experiments कर सकते हैं अगर कोई इसे fund करे तो हम दिखा सकते हैं आप थोड़ा पीछे जा कर देखिए मान लीजिए, पांच पीडी पहले मेरे पर दादा, पर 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 दादा बहुत ही महान इंसान थे वो बहुत अकलमंद, शारिरिक तोर पर मजबूत और बहुत काबिल थे मैं भी उनके जैसा बनना चाहता हूँ हम कुछ खास तरह का योग कर सकते हैं जिससे उस याद का ज्यादतर हिस्सा आपके तंदर में जगाया जा सके हो सकता है कि आपके पिता कमजोर थे आप ऐसा नहीं बनना चाहते आप अपने पर-पर परदादा जैसा बनना चाहते हैं तो कुछ खास तरह के योग हैं जिससे हम उस मेमरी को पहचान कर उससे सबसे ज़्यादा सक्री कर सकते हैं वो एक मात्र मेमोरी नहीं होगी पर वो सबसे ज्यादा हावी हो जाएगी तो योगिक सिस्टम ने इसे ऐसे देखा या एक और तरीका है आम तोर पर योगिक सिस्टम इसी का पालन करता है जब सब्त रिशी आदियोगी के सामने बैठे तो उनकी एक मात्रा अकांक्षा यही थी कि वो उनके जैसा बनना चाहते थे उनकी अपने पिता या दादा में कोई रुची नहीं थी तो आदियोगी ने कहा हम बागी सारी यादों को मिटा देंगे और आप इस पर काम कीजिए तो आज भी अगर कोई सन्यास लेता है तो सबसे पहला कदम यही होता है कि कुछ खास प्रक्रियाओं से वो अपनी जेनेटिक मेमरी से एक दूरी बना लेते हैं जो कहीं और से आई है क्योंकि ये छोटा सा अंतर भी सिस्टम में काफी लचीलापन ले आता है पर अगर आप जेनेटिक मेमरी को हटा लेते हैं अगर आप सफलता के साथ खुद को जेनेटिक मेमरी से अलग कर लेते हैं तो आपको बहुत जागरुक होना होगा खुद को वैसा आकार देने के लिए जैसा आप चाहते हैं आपके पास जरूरी साधना होनी चाहिए वरना मेमरी भी नहीं और जागरुकता भी नहीं तो ये बेकाबू हो जाएगा लोग जल्दी मर सकते हैं ऐसा भी संभव हैं अगर कोई दूरी बना लेता है अपनी जेनेटिक मेमरी से और सिस्टम को दोबारा बनाने के लिए जरूरी काम नहीं करता तो उसका सिस्टम कुछ ही समय में ढह सकता है क्योंकि जेनेटिक तत्थों में बसी याद ही शरीर को एक तरह के आकार में संभाले रखती है क्यों किसी एक व्यक्ती का शरीर दूसरे के तुलना में कहीं ज्यादा संपूर्ण दिखता है स्वाभाविक रूप से ऐसा उस जेनेटिक मेमरी की वज़े से होता है जो उनके पास है तो हट योग में कम से कम साधना के इस तर पर हम जेनेटिक मेमरी से दूरी बनानी की कोशिश नहीं कर रहे हम अपने भीतर जो सबसे बहतर है उसे लेने की कोशिश कर रहे है कई तरह के लोग हो सकते हैं अगर आप अपनी पिछली 25 पीडियों को देखे अगर आप अपने फैमिली ट्री को देखें अगर आप ठीक पिछली पीडी को देखते हैं तो आपका संबंध केवल दो लोगों से हैं आपकी माँ और पिता लेकिन अगर आप थोड़ा आके देखें तो कम से कम डेड़ सो लोग आपके मेमरी में अपना योगदान दे रहे हैं अब ये सभी लोग हमें नहीं पता कि ये किस तरह के लोग हैं हो सकता है कि कुछ बहुत मजबूत रहे हो कुछ कमजोर, कुछ रोगी, कुछ सेहत मन्द कुछ बहुत केंदरेत और कुछ बिखरे हुए इस्ट्री में हर तरह के लोग हो सकते हैं आप किस से ग्रहन करते हैं या इन सभी से सबसे अच्छी चीज़ें कैसे ग्रहन कर सकते हैं ये महतुपून है हठ यानी ह यानी सूर्य और ठ यानी चंद्रमा अपने माता पिता से सीधे ग्रहन करना वास्ताव में हमारे माता पिता हैं सूर्य और चंद्रमा और ग्रह ये तीन ग्रह कोक है सूर्य वा चंद्र किसी रूप में गर्भाधारन करते हैं और ये हो रहा है अगर सूर्य नहोता तो जीवन भी नहीं होता अगर चंद्रमा ना होता तो जीवन वैसा नहीं होता जैसे अभी है ये शायद किसी और तरह से होता तो ये तीनों आयाम एक एहम भूमी का निभा रहे हैं तो हट का एक पहलू है अपने वन्ष के प्रभाव को एक और रख देना मेरे पिता, मेरे दादा, इन सभी को आप किनारे रख दीजे क्योंकि ये सारा वन्ष सूर और चंद्रमा से शुरू हुआ है आप सीधे उन्ही से ग्रहन करना चाहते हैं हट योग का यही अर्थ है आप एक ऐसा संतुलन पैदा करते हैं कि ये बीच की कड़ियां खो जाती है और आप सीधे उस से ग्रहन करते हैं जैसा कि जीवन बनाया गया था बीच में बहुत सारा भ्रष्टाचार हो चुका है सदियों की पेडियों द्वारा आप उसे मिटा कर सीधे अपने माता-पिता से ग्रहन करना चाहते हैं सूर्य को पिता की तरह और चंद्रमा को मा की तरह देखा जाता है जैसा कि हमने कई बार देखा है हमारी माताओं के पास मा बनने की योगिता इसी बज़े से आई है क्योंकि वो चंद्रमा के चक्रों के साथ तालमेल में थी वरना वो इस योगि नहीं होती कि हमारी मा बन सके वो सिर्फ उसी कारण बच्चे पैदा करने के काबिल बनी तो अपने असली माता और पिता से सीधे संबंध बनाना और इसके बीच योग में हम कहते हैं कि बीच में सब ब्रश्टाचार है सब कुछ मिला हुआ है जनेटिक और दूसरी यादें हर तरह की चीजें हुई हो सकता है कुछ अच्छी हों, कुछ बुरी हों हर तरह का मिक्स्चर है हमारा उस पर काबू नहीं तो सीथे हर और ठर से ग्रहन करना जो है सूर्य और चंद्रमा तो हटयोग की प्रकृती ऐसी है कि हम धीरे धीरे सूर्य और चंद्रमा से जोड़ सकते हैं आपको चेक करके देखना चाहिए धाई साल तक अगर आप हर दिन साधना करते हैं हर दिन धाई साल तक अगर आप साधना करते हैं अगर आप बस इस तरह आँख बंद कर लें तो आपको पता लग जाना चाहिए कि आज चंद्रमा की कौन सी कला है क्योंकि ये आपके सिस्टम में भी होता है एक हट ही होगी अगर अपनी आँखे बंद करे तो उसे चंद्रमा की कला पता होना चाहिए सूर के दूसरे भी पहलू है जो जाने जा सकते हैं जो ज्यादा जटिल हैं पर कम से कम चंद्रमा की कला हैं तो अपने भीतर पता चलनी चाहिए ये लोगों के अंदर बिलकुल गायब हो चुका है इसका मतलब से हम आपको बाहर निकाल सकते हैं पर आश्रम में ऐसा ना करें ठीक है? सिर्फ आत्म ग्यान पाना हो तो ऐसा करने के कई तरीके हैं आप आत्म ग्यान भी पाना चाहते हैं और एक शक्तिशाले जीवन भी जीना चाहते हैं तब हठेक एहम पहलू बन जाता है।